आज की जो कंपनी है वो एक काफ़ी बेहतरीन कंपनी के तौर पे आपको मार्केट में काम करती हुई नज़र आएगी। उसके डिटेल पे जाने से पहले हम लोग रिटर्न के ऊपर बात करेंगे, जहाँ पे टू इयर्स और थ्री इयर्स के जो रिटर्न है वो आपके काफ़ी बेहतरीन रिटर्न रहे हैं। वहीं वन ईयर पे आप नज़र डालेंगे तो ये भी आपके थर्टी थ्री परसेंट के रिटर्न आपको दे चुकी है कंपनी, ये भी आपके एक तरीके से अच्छा खासा रिटर्न रहा है। साथ ही हम लोग आगे बढ़ेंगे वीडियो में और देखेंगे कि कंपनी के डिटेल्स क्या हैं और साथ ही साथ इसके चार्ट के ऊपर भी बात करने वाले हैं। बने रहिए वीडियो में आखिरी तक। आज की जो कंपनी है वो है आपके Atul Ltd. ये कंपनी इनकॉर्पोरेट हुई थी 1947 में और ये आपके कस्तूरबा कस्तूरबाई लालभाई के तरफ से इन्होंने फाउंड किया था या फिर ये इनके फाउंडर रहे हैं। ये कंपनी आपकी इंडियन बेस्ड कंपनी है जो कि लाइफ साइंस केमिकल में काम करती हुई नज़र आती है। इनके जो प्रोडक्ट है वो यूज़ किए जाते हैं वेरियस इंडस्ट्री में, बट मेनली इनके दो सेगमेंट हैं जो कि आपके life science chemicals and performance है और आपके अदर केमिकल्स हैं। वहीं इनके जो इम्प्रूवमेंट रहे हैं वो आपकी इंटीग्रेटेड केमिकल कंपनी के तौर पे रहे हैं और अबाउट इनके पास 4000 कस्टमर्स हैं और वहीं आपको 30 इंडस्ट्रीज़ में ये आपको सर्व करते हुए नज़र आते हैं। कुछ इनके कंपनीज हैं जो इस्टेब्लिश किए गए थे सब्सिडरी के तौर पे, वो भी आपके ओवरसीज़, जहाँ पे यूएसए में 1994 में, यूके में 1996, चाइना में 2004 और ब्राज़ील की बात करें तो 2012 में, यूएई में इन्होंने 2015 में अपने इस्टेब्लिश किया है कुछ सब्सिडरीज़ को, जहाँ से ये अपने जितने भी काम है, जितना भी बिजनेस है उसको और यहाँ से ये बढ़ा सके और अच्छे तरीके से कस्टमर तक इनकी रीच पहुँच सके। नेक्स्ट यहाँ पे जो इनके ग्रुप एंटिटीज़ हैं उसके ऊपर बात करें तो कुछ कंपनीज आपको यहाँ नज़र आ रहे हैं, जैसे कि Atul bioscience limited, DPD limited, उसके साथ ही Atul Rajasthan date palms limited. कुछ कंपनीज यहाँ पे जॉइंट वेंचर के थ्रू भी आपको नज़र आ रहे होंगे। वहीं आप देखेंगे तो आपके रुडल्फ अतुल केमिकल लिमिटेड हो गए या फिर अमल लिमिटेड है, या आपने जो अभी ओवरसीज़ की जो कंपनीज हमने देखी है, अतुल यूएसए है, अतुल यूरोप, तो ऐसे ही कुछ कंपनीज आपको यहाँ नज़र आ रहे हैं। साथ ही बात करें कंपनी के थोड़े और डिटेल के ऊपर तो 4000 कस्टमर्स तो है ही, 92 कंट्रीज़ में इनके प्रेजेंस रहे हैं। वहीं सिक्स प्रोडक्शन साइट्स हैं आपके इंडिया में, 30 इंडस्ट्रीज़ में ये सर्व करते हैं, वहीं 140 ब्रांड्स के थ्रू। उसके साथ ही फाइव सेल्स ऑफिसेज रहे हैं आपके अब्रॉड में, 900 प्रोडक्ट्स और 400 फॉर्मुलेशन इनके पास अवेलेबल है। 50 मेगावाट इनके कैपेटिव पावर प्लांट भी है। वहीं अगर जॉइंट वेंचर की जहां हम लोग बात करें तो कुछ इनके कंपनीज रहे हैं जिनके साथ जॉइंट वेंचर किए थे इन्होंने और उसके थ्रू इन्होंने कुछ नई कंपनीज भी बनाई है, जहां पे हम लोग होल्डिंग देखेंगे, पीरियड क्या रहा है और क्या-क्या प्रोडक्ट ये बनाते हैं उस कंपनी के थ्रू। तो पार्टनर्स की बात करें तो इनकी पार्टनरशिप हुई थी, जॉइंट वेंचर हुई थी अमेरिकन साइनामिड की तरफ से। वहीं इनके जो कंपनी है साइनामिड इंडिया करके इन्होंने कंपनी बनाई है, जहां पे इनके 35 टू 65 इनके होल्डिंग्स रहे हैं और पीरियड जो रहा था 1961 से लेकर 1999 तक, जहाँ से ये जो प्रोडक्ट बनाते हैं एग्रोकेमिकल और फार्मास्यूटिकल के ऊपर इनका फोकस बना हुआ है। आईसीआईसीआई सॉरी आईसीआई के तरफ से जो इनका जॉइंट वेंचर हुआ था, कंपनी इन्होंने स्टैब्लिश की है एटिक, और ये टेक्सटाइल डाइज में आपको काम करते हुए नजर आते हैं। वहीं आपके कुछ कंपनीज थे सिबा, तो वहाँ से इनके एक और कंपनी इन्होंने बनाई जहाँ से ये हार्डनर्स और रिसाइंस वगैरह बनाते हैं। गवर्नमेंट ऑफ राजस्थान के साथ इन्होंने जो जॉइंट वेंचर किया था, तो एक कंपनी इनके अतुल राजस्थान डेट पाम्स, तो यहाँ से आपको ये डेट पाम्स वगैरह बनाते हुए नजर आते हैं, बेचते हुए नजर आते हैं। रुडोल्फ के साथ भी इनका कुछ वैसा ही एक पार्टनरशिप रहा था जहाँ से ये टेक्सटाइल केमिकल में आपको काम करते हुए नजर आ रहे हैं और रुडोल्फ अतुल केमिकल लिमिटेड के नाम से ये मार्केट में फेमस है। तो ऐसे ही ये नंबर्स ऑफ इनके कंपनीज के साथ इनका जॉइंट वेंचर भी रहा और इसके साथ ही साथ इन्होंने अपने कुछ और नए कंपनीज को स्टैब्लिश किया है अलग-अलग आपके प्रोडक्ट सेगमेंट में। वहीं बात करेंगे कौन-कौन से इंडस्ट्रीज में ये सर्व कर रहे हैं, जैसे कि एग्रीकल्चर हो गए आपके, इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स है, fragrance, glass, home care, pharmaceutical, या फिर आप कह सकते हैं आपके हॉर्टिकल्चर है, पेंट एंड कोटिंग्स है। तो ये नंबर्स ऑफ आपके इंडस्ट्रीज आपके सामने हैं। आप चाहें तो थोड़ा और इसके ऊपर रिसर्च एनालिसिस करने के बाद और बेहतरीन तरीके से आपको समझ आएगा कि और कौन सी कौन सी इंडस्ट्रीज में ये आपको सर्व करते हुए नजर आ रहे हैं अपार्ट ऑफ these industries जो यहाँ पे मेंशन्ड है। उसके साथ ही बात करें जो इनके कुछ ब्रांड्स हैं मार्केट में जो अवेलेबल हैं वो कौन-कौन से हैं, तो लिपॉक्स करके है या फिर ला केयर है, पॉलीग्रिप है, तो ये इनके कुछ ब्रांड आपको नज़र आते होंगे मार्केट में। वहीं कुछ फंगिसाइड्स के लिए भी है, हर्बिसाइड्स, इंसेक्टिसाइड्स के लिए या बायोस्टिमुलेंट्स के लिए भी प्रोडक्ट ये बनाती हुई कंपनी नज़र आ रही है और इनके अलग-अलग ब्रांड आपको नज़र आते हैं मार्केट में, जैसे कि माइजा करके है जो आपके बायोस्टिमुलेंट के लिए काम कर रहे हैं। तो वैसे ही नंबर्स ऑफ इनके ब्रांड भी अवेलेबल हैं। वहीं बात करें अगर एनालिस्ट के एस्टिमेट की क्या कहती है एनालिस्ट, तो 33% एनालिस्ट आपको फिलहाल बाइंग की रेटिंग दे रहे हैं, आपको कह रहे हैं आप चाहें तो आप यहाँ से बाइंग इनिशिएट कर सकते हैं। कुछ 56% जो आपके एनालिस्ट हैं मार्केट में उनका ये कहना है कि आप चाहें तो आप इसको अभी फिलहाल होल्ड करके रख सकते हैं कुछ और समय के लिए। वहीं 11% एनालिस्ट का ये कहना है कि आप चाहें तो आप इसमें सेल करके आप एग्जिट कर सकते हैं अपने जो भी आपकी होल्डिंग्स हैं। वहीं इनके जो स्टॉक वैल्यूएशन के ऊपर नज़र डालेंगे तो डिविडेंड यील्ड जो है वो 0.20% के आसपास है, तो ये आपको डिविडेंड प्रोवाइड करती है कंपनी। वहीं ईपीएस इनके काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नज़र आएंगे 217 के आसपास। स्टॉक पी या फिर इंडस्ट्री पी में हम कंपेयर करें तो आपको थोड़ा ओवर वैल्यूड ये नज़र आने वाली है। साथ ही साथ क्वार्टरली रिजल्ट्स कैसे रहे हैं इनके, जून 21 के क्वार्टर में आप नज़र डालेंगे तो यहाँ आपको हल्की सी डिप नज़र आई है in comparison to previous quarter. March 21 के मुकाबले आपको यहाँ एक डिप नज़र आ रहे होंगे, चाहे वो सेल्स की बात करें, चाहे वो ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें या फिर हम लोग नेट प्रॉफिट की बात करें।
उसके बाद हम लोग अगर देखें सितंबर 21 के जो नंबर्स रहे हैं तो यहाँ पर आपको नंबर्स बढ़ते हुए दिखे थे सेल्स के इन कंपैरिजन टू जून 21, जहाँ पे इनके 1080 करोड़ से ये 1250 करोड़ के सेल्स जनरेट करते हुए नजर आए। बट उसके बावजूद भी आपको ऑपरेटिंग प्रॉफिट और नेट प्रॉफिट में डिप नजर आए हैं जून 21 के मुकाबले, जहाँ 236 से 219 करोड़ का इनका ऑपरेटिंग प्रॉफिट हो गया था और नेट प्रॉफिट की बात करें तो 166 करोड़ से 147 हो गया। वहीं आपके अगर हम लोग करंट क्वार्टर की बात करेंगे तो करंट क्वार्टर में कंपनी ने अच्छा परफॉर्म किया है तीनों ही पैरामीटर्स पे पिछले बाकी जितने भी क्वार्टर्स रहे हैं उनके मुकाबले, क्योंकि सेल्स के नंबर आपके 1380 करोड़ हुए थे, वहीं ऑपरेटिंग प्रॉफिट 251 करोड़ और नेट प्रॉफिट आपके 155 करोड़ निकल के आए हैं। साथ ही इनके जो ईयरली रिजल्ट्स हैं, ईयरली रिजल्ट्स में आपको इस साल के नंबर में डिप नजर आएंगे सेल्स के। सेल्स में आप देखेंगे यहाँ जो नंबर्स निकल के आ रहे हैं वो है आपके 3731 करोड़ के आसपास, जबकि ये पिछले क्वार्टर, पिछले साल हुआ करते थे 4093, उसके पहले भी आपको 4038, तो ऐसे आपके नंबर्स थे, बट इस साल डिप नजर आए हैं। ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट तो इनके बढ़े हैं, बट नेट प्रॉफिट में आपको कहीं ना कहीं हल्की सी एक डिप देखने को मिली है। तो जहां इनके क्वार्टरली बेसिस के जो रिसेंट, रिसेंट क्वार्टर के नंबर्स हैं वो काफ़ी बेहतरीन रहे हैं, बट जो आपके ईयरली बेसिस के नंबर्स हैं उनमें आपको डिप नज़र आई है। साथ ही इनके जो sales and profit growth percentage है उसमें भी आपको डिक्लाइन नज़र आया है पिछले तीन और पिछले पाँच साल के मुकाबले, क्योंकि सेल्स ग्रोथ पे नज़र डालेंगे तो सेल्स ग्रोथ के नंबर्स आपको कंटिन्यूसली गिरते हुए नज़र आ रहे हैं आपको, क्योंकि आठ परसेंट से चार परसेंट एंड चार परसेंट से ये आपको डिक्लाइन में नजर आया है माइनस टेन परसेंट। वहीं प्रॉफिट ग्रोथ परसेंटेज की बात करें तो जहां ये आपके पिछले पाँच से तीन साल में ये बढ़ते हुए दिखे थे, थर्टी थ्री परसेंट हुए थे, अगेन आपको यहाँ डिप नजर आए हैं माइनस टू परसेंट के आसपास। साथ ही R O E and R O C पे नज़र डालें तो ये आपके अच्छे हैं अभी फ़िलहाल तो, क्योंकि आपके जो R O E and R O C है तीन साल के मुकाबले आपको यहाँ पे डिप नज़र आए हैं, बट पाँच साल के मुकाबले आपको फिर भी बेहतर देखने को मिले हैं, तो बहुत माइनर से फिर भी डिप रहे ही हैं। उसके साथ ही बात करें तो ये आपके डेट फ्री कंपनी के तौर पे काम करी और कैश भी जो इनके पास अवेलेबल है वो आपको काफ़ी अच्छे नंबर्स में अवेलेबल नज़र आएंगे, three hundred and eight point seven three crore के आसपास फिलहाल कंपनी कैश होल्ड कर रही है। उसके साथ ही शेयर होल्डिंग पैटर्न्स पे नज़र डालें तो most of the holdings promoters के पास है 45% होल्डिंग्स। वहीं यहाँ पे आपको डी आई एस काफ़ी अच्छे तरीके से काफ़ी भारी मात्रा में आपको होल्डिंग्स लेते हुए नजर आ रहे हैं, 22% के आसपास है। वहीं पब्लिक की बात करेंगे 23% है और एफ आई एस के पास सबसे कम है जो कि है 10% ओनली। प्रमोटर्स प्लेजिंग की बात करें कोई तरह की किसी भी तरह की कोई प्लेजिंग नज़र नहीं आई है आपको इस करंट क्वार्टर में।
अब बात करते हैं जो डीआईएस के 22% की होल्डिंग है उनमें कौन-कौन से म्यूचुअल फंड आपके इन, इंक्लूडेड हैं जो इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। बाकी अगर आपको वीडियो आखिरी में अच्छा लगता है प्लीज़ इसको लाइक एंड शेयर ज़रूर करें अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ। और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें, क्योंकि ऐसे ही वीडियोज़ हम हर दिन लेके आते हैं आप सभी के लिए। यहाँ देखिए ये रहे आपके चार म्यूचुअल फंड, जहाँ पे आपके दो डीएसपी की तरफ से है, एक महिंद्रा और एक कोटक। डीएसपी की बात करें तो डीएसपी मिड कैप यहाँ इन्वेस्टमेंट करती हुई नजर आ रही है 3.78% के साथ। वहीं डीएसपी स्मॉल कैप आपके जो इन्वेस्टमेंट करी है वो है 3.58%। Mahindra Manulife mid cap की बात करेंगे 2.75% के आसपास इन्वेस्टमेंट है। And the last one is Kotak emerging equity fund, जिनके 2.32% के आसपास यहाँ इन्वेस्टमेंट है। अब बात करते हैं इसके चार्ट के ऊपर। चार्ट में आप देखेंगे जिस तरीके से आपको एक अप ट्रेंड में आपको इसमें रैली देखने को मिल रही थी काफ़ी लंबे समय से, उसके बाद आपको अक्टूबर के बाद यहाँ पे आपको प्रॉफिट बुकिंग भी दिखाई दे रही थी और वापस से आपको ये अपने जो हायर रहा था इसका प्रीवियस वहाँ तक वापस आपको जाता हुआ दिखा। अगेन आपको सेम लो बनाते हुए नजर आया एंड अगेन अभी आपको जिस प्राइस पे नजर आ रहा है ये शेयर, अगेन अपने जो प्रीवियस और उसके प्रीवियस में जितना हाई इन्होंने बनाया था वहीं पे आपको ऑलमोस्ट नजर आ रहा होगा। अब अगर हम लोग यहाँ से देखें कि हमारे लिए कहाँ पे एक बेहतरीन अपॉर्चुनिटी है, तो इन केस अगर आपको इसमें थोड़ी सी और डिप मिलती है तो वहाँ से आप चाहें तो इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं। अदरवाइज यहाँ से अब ये रिवर्स बैक होता हुआ नज़र आ रहा है। ये हम लोग वन वीक के टाइम फ्रेम पे बात करें, जहाँ से ये हर बार आपको अपने जो, अ, 50 वीक ईएमए है उसको टच करके यहाँ से निकलता हुआ नजर आया है, अपने 20 एंड 10 वीक ईएमए के ऊपर सस्टेन करता हुआ नजर आ रहा है। वहीं वन डे के टाइम फ्रेम पे बात करेंगे तो वन डे के टाइम फ्रेम में भी अगर आपको थोड़ा यहाँ पे और कुछ नज़र आए, इन केस हम अगर बात करते हैं प्राइस की, तो अभी जिस तरीके से ये आपको, अ, 9870 के प्राइस पे ट्रेड करता हुआ नज़र आ रहा है, वहीं इन केस आपको ये 9000 के प्राइस पे भी आता हुआ नज़र आए कुछ समय में, अगर आप यहाँ पे कंटिन्यूसली नज़र बनाए रखते हैं या आप इस पे ध्यान रखते हैं तो उसके बेसिस पे आप वहाँ पे इन्वेस्टमेंट अपने स्टार्ट कर सकते हैं। बाकी आगे आने वाले समय में आपको अच्छा परफॉर्म करके दिखाएगी ही कंपनी, क्योंकि जिस तरीके के इसके जो अभी तक के रिटर्न रहे हैं उसके बेसिस पे बात करें तो काफ़ी अच्छा भी रहा है। और बाकी जो हमने डिटेल्स देखी है, जिस तरीके के इनके जॉइंट वेंचर रहे हैं मल्टीपल ऑफ कंपनीज के साथ और इनके ब्रांड अवेलेबल है, तो बिजनेस के पर्सपेक्टिव से अगर सोचे तो काफ़ी बेहतरीन कंपनी और कंपनी परफॉर्म भी अच्छा करी है, क्योंकि क्वार्टर वाइज इस इस क्वार्टर में तो काफ़ी अच्छा भी परफॉर्म किया। तो इन सारी चीज़ों को, इन सारे पैरामीटर्स को अगर ध्यान में रखते हैं तो एक काफ़ी बेहतरीन कंपनी के तौर पे ये आपको काम करती हुई नजर आ रही है। बाकी इट्स योर कॉल, आपको क्या करना है एंड कहाँ पे इन्वेस्टमेंट करना है वो टोटली आप पे डिपेंड करता है। बाकी आपको अगर आपसे आपको हमसे कोई हेल्प चाहिए वो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, कोई डाउट है वो आप हमसे पूछ सकते हैं। बाकी अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कनेक्ट करना बिल्कुल भी ना भूलें बिफोर इन्वेस्टिंग। चलिए मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्द, तब तक के लिए thank you and take care.